जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक कुंठित मन कभी भी शांत नहीं बैठ पाता और कुछ ऐसा ही हुआ उन लोगों के साथ, या यूँ कहूँ पढ़े लिखे लिबरल्स और इंटेलेक्चुअल्स के साथ, जिन्होंने नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन के ऊपर लोगों को खुशियां मनाते हुए देख लिया। दरअसल Ravish Kumar इस फूड चेन में सबसे ऊपर आते हैं और उनको अफगान के जर्नलिस्ट के साथ जो बुराई होती है वो तो दिखाई नहीं देती, उनके ऊपर वो अपने कान में उंगली डालकर योगा करने बैठ जाते हैं, लेकिन बाकी चीज़ों के ऊपर वो शायद भारत को किसी भी मौके में छोड़ना पसंद नहीं करते। भारत में मेरा मतलब है भाजपा से, जाहिर सी बात है। लेकिन अब देखिए होता क्या है कि कभी-कभी इंसान की कुंठा इतनी बढ़ जाती है कि उसको समझ में नहीं आता कि इसको व्यक्त कैसे किया जाए, और ऐसे में वो ऐसी जगह पर बाहर निकल जाती है जहाँ पर उसको नहीं निकलना चाहिए। जैसे कि पार्टी में अगर आपके साथ कुछ हादसा हो जाए तो क्या कर सकते हैं। अब हुआ कुछ यूँ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के ऊपर दैनिक Bhasker ने उनकी एक फुल पेज की तस्वीर छापते हुए उनके जन्मदिन के ऊपर उनको बधाई दी। इसी के ऊपर Ravish Kumar ने लिखा कि भैया आयकर विभाग के छापे के बाद अक्सर लोगों के जो शब्द होते हैं वो बदल जाते हैं। अब इसी को लेकर रचना कुमारी जी ने ऑप इंडिया के ऊपर एक बहुत बढ़िया लेख लिखा है। उस लेख से ही समझते हैं कि ये पूरी क्या बात थी और उसको लेकर रचना जी ने क्या लिखा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नफरत पालने वाले बुद्धिजीवियों की लिस्ट में शामिल NDTV के पत्रकार Ravish Kumar ने एक बार फिर से अपनी इस काबिलियत को दुनिया के सामने प्रदर्शित किया है। इसके लिए मोदी के प्रति घृणा से ओतप्रोत रवीश जी ने इस बार दैनिक Bhasker को निशाने पर लिया। वही दैनिक Bhasker जिस पर छापा पड़ने पर रवीश जी ने घाघरा उठाकर नाचना शुरू कर दिया था। उन्होंने दैनिक Bhasker के फ्रंट पेज को अपने फेसबुक वॉल पर शेयर करते हुए लिखा कि छापे के बाद दैनिक Bhasker के अग्रवाल वरिष्ठों की नज़र में मोदी जी प्रधानमंत्री जी नहीं बल्कि प्रधानमंत्री श्री लिखा है। आयकर से ही आस्था की बढ़ोतरी होती है, जाहिर सी बात है। इसके बाद आ, ऐसा लगता है कि इस विज्ञापन से Ravish Kumar इतने आहत हो गए हैं कि उन्होंने अग्रवाल को अंग्रवाल लिख दिया। हालांकि हमने उसे वैसे ही लिखा, लेकिन हो सकता है ये बड़े पत्रकार हैं इसलिए इन छोटी गलतियों की तरफ उनका ध्यान ना गया हो। और ताज्जुब की बात तो ये है कि इतने बड़े तथाकथित पत्रकार के पास देश दुनिया के तमाम मुद्दों, परेशानियों, समस्याओं को छोड़कर प्रधानमंत्री मोदी का विज्ञापन देखने और इस पर टिप्पणी करने की फुर्सत है। इसे आप उनकी महानता नहीं तो और क्या कहेंगे। वैसे इसे ही कहा जाता है कि माइक्रोस्कोप लेकर खोजा गया मुद्दा। दुनिया में कितना गम है पर मेरा फिर भी कितना कम है, जाहिर सी बात है। लेकिन विज्ञापन ही है, इसके ऊपर इतना बवाल क्यों जिस पर छेनू कुमार इतना बिलबिला रहे हैं। आपका फ्रस्ट्रेशन समझ रहा हूं मैं रवीश जी, लेकिन आपको अपने पाठकों को भ्रमित मत नहीं करना चाहिए। ये शुभकामना संदेश Bhasker ने अपनी तरफ से नहीं छापा है, ये विज्ञापन है इस जिसे नीचे लिखने वाले नामों ने दिया है। जैसा आपके प्रशंसक चाहें तो आपके जन्मदिन पर जी न्यूज़ में भी आपका विज्ञापन चलवा सकते हैं। आप तो मीडिया में धंधे से जुड़े हुए इंसान हैं, वो भी सालों से, तो खबर और विज्ञापन का खेल आप भलीभांति जानते होंगे, मगर आपका अपना एक एजेंडा भी तो चलाना है। Ravish Kumar जी ने फोटो शेयर की है, उसमें भी आप देख सकते हैं कि ये विज्ञापन सरकार ने, अखबार ने नहीं दिया, बल्कि इसके लिए भुगतान किया गया है। इस विज्ञापन के लिए प्रधानमंत्री के कुछ समर्थकों ने भुगतान किया है। PM Modi की तस्वीर के नीचे दैनिक Bhasker अखबार में इस विज्ञापन के जरिए पीएम को उनके इकहत्तरवें जन्मदिन पर बधाई देने वालों के नाम आप देख सकते हैं। वैसे रवीश जी इतने बड़े पत्रकार हैं तो आपको ये भी पता ही होगा कि पैसे देकर कोई भी किसी भी अखबार न्यूज़ चैनल पर विज्ञापन दे सकता है, लेकिन हमेशा मोदी के प्रति घृणा का काला चश्मा लगाए रखने से हो सकता है कि आपको कुछ दिनों में साफ-साफ दिखना बंद हो जाए। दैनिक Bhasker के ब्यूरो चीफ रोहित वत्स ने भी Ravish Kumar के पोस्ट पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि विज्ञापन जैसे आता है उसको वैसा ही छापना होता है। यह विज्ञापन दाताओं की इच्छाओं पर निर्भर है कि अखबार का इसमें क्या कसूर। वैसे कसूर तो इसमें रवीश जी का भी नहीं है। अब इनका कांग्रेस के टिकट पा चुके अपने भाई के लिए प्यार ही इतना गहरा है कि वो जहां भी मोदी की तस्वीर या तारीफ देखते हैं इन्हें सुगबुगाहट होने लगती है। बल्कि मैं तो ये भी कहता हूं कि आप भी विज्ञापन दे दीजिए, लेकिन आप नहीं दे सकते क्योंकि आप गरीब हैं और विज्ञापन देने के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है। मगर वो कहते हैं ना कि नाम ही काफ़ी है, तो आपकी इतनी जान पहचान तो होगी ही कि आपके नाम पर ही काम हो जाएगा, वो भी बिना दाम दिए। लेकिन आप तो ठहरे ईमानदार। ये सब बातें तो ठीक हैं, लेकिन आपको और भी कई सारे मुद्दे हैं जिनको कि समझना चाहिए, लेकिन आप उनको शायद समझेंगे नहीं, क्योंकि बात हमेशा कहीं ना कहीं एजेंडे के आसपास ही घूम फिर कर रह जाती है। मतलब एक ऐसा विज्ञापन में जिस विज्ञापन में मुझे कोई समस्या समझ में नहीं आ रही थी कि इसमें क्या समस्या हो सकती है, पर Ravish Kumar जी को देखिए, उनने उस समस्या में भी कुछ ना कुछ समस्या ढूंढ ली। जाहिर सी बात है, तिल का पहाड़ बनाना इसी को कहते हैं। बच्चों के लिए इससे बड़ा एग्जाम्पल और क्या आएगा। खैर रवीश जी, मैं आपके लिए बस यही कह सकता हूँ, गेट वेल सून, और इन चीज़ों से ज़रा ऊपर उठ के दुनिया के दूसरे मुद्दों की तरफ भी देखिए, जैसे आप दूसरे पत्रकारों को कहते हैं कि भैया बड़े मुद्दे इनको दिखाई नहीं देते। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।